बिस्मिल्लाहरोहमान रहीम, वेलकम तो देवल्ड आफ क्रोशे आज हम हम आज लेस्न वन पर काम करेंगे लेस्न वन में हम बेसिकली तीन चीजों करेंगे जिन में सबसे पहले हैं हुक साइज, सेकंड ली गौज, थर्ड ली चेंश्टिच तो चले स्टार्ट करते हैं हुक साइज से हुक साइज में सबसे पहले मैं आपको हुक का एफेक्ट पताती हूँ यहां में यह पास दो रेपस पैटरन्स हैं इन दोनों के साइज में डिफरेंस, एक छोटा है और एक बड़ा है लेकिन इनके जो बेसिक चेंश्टिच वह इक्वल हैं 35 और इनको पैटरन है वह बहु एक्जाक्ली सीम है इनके इनमें साइज का डिफरेंस आया हुआ है वह सिरफ और सिरफ होक साइज के डिफरेंस की वज़े से आया हुआ है यह छूटा वाला मैंने 5 mm से बनाया है और जो बड़ा वाला है वह मैंने 8 mm से बनाया हुआ है इन दोनों के होक्स में आप फर्क देख सकते हो कि कितना क्लियर डिफरेंस है जिसकी वज़े से इन दोनों के साइज में भी डिफरेंस आ गया है यहां पर आपको hook size conversion chart मिलेगा, जिसमें हमारे पस तीन standards है, सबसे पहले है matrix, secondly US and thirdly UK, metric and US में हमारे पास hook sizes है, वो जैसे ही numbers increase होते हैं, उसके साथ hook size increase होता है, और UK में जब number increase होता है, तो hook size decrease होता है, आप चलते हैं, God size की तरफ, God size basically एक अन्दाज़ होता है, या एक standard होता है, यहां पर इस picture में आप देख सकते हो, यह एक yarn के पर जो label लगा होता है, यह उसकी information है, square number 3 के आप देखो, तो लिखा हुआ है 14S, 16R, 4 x 4 inches, 10 x 10 cm, पर center में लिखा हुआ है 5 x 5 mm, और crochet hook बनाओ, इसका मतलब के crochet का 5 x 5 mm, 14S से मुराद यह है कि 14 stitches and 16R से मुराद है 16 rows, 14 stitches अगर आप 5.5 mm से करोगे, और 16 rows तक crochet करोगे, तो आपके पास 4 x 4 inches का एक square आजाए, अब आपके पास एक अंदाज़ा आ गया है, कि अगर हम इस standard के मताबिक काम करेंगे, तो हमारे बस 4 inches का square बनेगा, अब आपको suppose 8 inches का बनाना है, कोई square या 16 का बनाना है, तो आप उसके मुताबिक अपने stitches double करेंगे, triple करेंगे, और accordingly rows को भी है न, double and triple करते रहें. अब chain stitch बनाना सीखते हैं, chain stitch बनाने के लिए सबसे पहले knot बनाना सीखना होगा, तो चलिए knot बनाते हैं, के लिए आप याँ को अपने फिंगर्स पर इस तरह एड्रेस कर लेंगे, कि छोटा वाला पोर्शन आपके उंग्रियों के फ्रंट साइट पर आए और जो बड़ा वाला है वो बैक पर बैक से लंबे वाले को लेकर हम फ्रंट वाले चोटे पर क्रॉस कर लेंगे, और हुक के यूं सेट कर लेंगे इसको अब चेंड स्टिच बनाते हैं चेंड स्टिच के लिए आप याँ को इस तरह से अपने फिंगर के पीछे से लेकर आएंगे और यह जो अपने थंगर है इसको यहां पर रखके यूं इसको अज़िस कर लेंगे यहां से पकड़ लेंगे फिर लिए इसे अपने प्रेका आपने हुक को जो एक लिए जाएंगे और नीचे से राइट किताफ लाएंगे और आपने यह खुड़ाले प्रेक्ड चेन अब लिए नॉट के साथ उसे निकालेते तो अग़े लिए जाएंगे 5, 6, यह देखे कितना क्लियर हमारा चेंज स्टिच बना है I hope सब को समझ आ गई होगी कोई मसला हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए क्रोशर कॉर्णर के में चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इस वीडियो को लाइक करे और शेयर करें फेस्बुक पर क्रोशर कॉर्णर की बेच को लाइक करें मिलते हैं नेक्स वीडियो में आट्यो क्रोशे के लेसन नंबर चू में हम तुरिफरेंट स्टिच सिखेंगे सबसे पहले सिंगल क्रोशे देन हाफ जबल क्रोशे देन डबल क्रोशे